Good morning student, welcome to my channel. बेटा आज हम करेंगे Class 9 की गणित की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 61, जो कि आपकी डेट 27 नवंबर की है। आज की वर्कशीट में हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, रचनाएँ। रचनाएँ तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जो आप पहले भी पढ़ चुके हैं। चलिए, रेखाखंड और त्रिभुज की समझ सभी को है। अब हम सीखेंगे एक रेखाखंड को लंब समद्विभाजक कैसे करते हैं, यानी कि कोई भी लाइन है उसको दो बराबर हिस्सों में जब बांटते हैं उसको, तो हम क्या कहते हैं कि वो लंब समद्विभाजक है। एग्जाम्पल देखते हैं, एक 9.5 सेंटीमीटर रेखाखंड लेना है, उसका समद्विभाजक करना है। आप क्या करेंगे, ए बी 9.5 सेंटीमीटर लेंगे। प्रकार जो होता है बेटा, प्रकार को ना इस लाइन का जो 9.5 है ना, यानी कि आधे से ज़्यादा आप प्रकार खोलेंगे, प्रकार की नोक को ए पे रखेंगे, एक चाप यहाँ लगाएंगे, एक चाप यहाँ नीचे लगाएंगे, फिर उसको बिना हिलाए डुलाए प्रकार की नोक बी पे रखेंगे और एक चाप ऊपर लगेगा एक नीचे, ये कट करेगा कहीं ना कहीं, इसको आप मिला देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये इसको आधे आधे लाइन में डिवाइड कर देगा। ये देखिए, ये सब लिखा हुआ है, ये आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए, अगर आप रचना कैसे कर सकते हैं त्रिभुज की रचना, यहाँ तो आपको तीनों भुजाएं पता हो, या दो भुजाएं एक कोण पता हो, या दो कोण और एक भुजा पता हो, या फिर समकोण त्रिभुज और उसकी भुजा पड़ा पता हो। चलिए, ये एक ट्राइंगल है, आपको एक त्रिभुज बनाना है समबाहु। समबाहु त्रिभुज कौन सा होता है बेटा, जिसकी तीनों भुजाएं एक जैसी होती हैं, ठीक है। तो 5.5 ये तो बहुत ईजी है, इसमें नाम तो दिया नहीं है, हम ए बी सी डी ले लेते हैं। आपको क्या करना है, स्केल से पहले आप बी सी 5.5 सेंटीमीटर नापेंगे, फिर उतना ही प्रकार से और पेंसिल लगा के प्रकार में प्रकार से आप 5.5 नापेंगे, प्रकार की नोक बी, बी पे रखेंगे और एक चाप यहाँ लगेगा, फिर बिना हिलाए डुलाए प्रकार की नोक सी पे रखेंगे, फिर एक चाप यहाँ लगेगा, ये कट करेगा और इसको आप मिला देंगे, ठीक है। हिलाना डुलाना नहीं है क्योंकि तीनों साइड्स बराबर है, तो ये 5.5 ये तीनों हो जाएंगी। ये देखिए, इसको आप पढ़ लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक है आपको त्रिभुज बनाना है पी क्यू आर, जिसमें पी क्यू 4 सेंटीमीटर है, क्यू आर 3.5 है और पी आर आपका 4 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, ये देखिए, ठीक है। तो अब इसमें मैंने पी क्यू यहाँ पे पी ले लें क्यू, और आपको पी क्यू जो है ये स्केल से नाप के आप 4 सेंटीमीटर नापेंगे। इसके बाद में आपको क्या करना है, क्यू आर आप स्केल से प्रकार से आप स्केल से नाप के 3.5 खोल लेंगे और क्यू पे रखेंगे और एक चाप यहाँ लग जाएगा कहीं, ठीक है। ऐसे ही आप 4 सेंटीमीटर प्रकार खोलेंगे, पी पे रखेंगे और कहीं यहाँ भी चाप लगाएंगे, तो जहाँ कटेगा उसको ही बेटा आप मिला देंगे, तो पी क्यू आर हो गया। अभी कौन सा त्रिभुज है जिसमें दो भुजाएं बराबर होती हैं, वो कौन सा त्रिभुज होता है, समद्विबाहु त्रिभुज होता है, ठीक है। सेकंड जो आपका क्वेश्चन है, रेखाखंड है, उसका लंब समद्विभाजक खींचना है। ये बिल्कुल एग्जाम्पल नंबर 1 की तरह आप कर लीजिएगा, वहाँ पे आपका बस 9.5 था शायद। और थर्ड जो क्वेश्चन है वो एग्जाम्पल नंबर 2 की तरह है, यहाँ पे 4.3 है और यहाँ पे कितना है 5.5। तो ये बिल्कुल बहुत ही ईजी है, आप अच्छे से कर सकते हैं। मैंने इसके आंसर्स किए हुए हैं, चलिए मैं आपको इसके आंसर्स दिखा देती हूँ।
बेटा जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है कि एक ट्रायंगल बनाना है और इसका नाम है P Q R. P Q four four centimetre है, Q R three point five centimetre है और पी आर आपका फोर सेंटीमीटर है। तो हम मैंने ये रफ स्केच बनाया है पी क्यू आर, जिसमें four centimetre, three point five centimetre, four centimetre लिया है। इन्होंने ये भी पूछा है कि कौन सा ट्रायंगल है जिसकी दो साइड्स इक्वल होती है, हमारा आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, हिंदी में समद्विबाहु त्रिभुज होता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, स्केल लेंगे, स्केल से हम पी क्यू लेंगे फोर सेंटीमीटर, ठीक है। आप यहाँ से नाप लीजिएगा, ये फोर सेंटीमीटर हो गया। इसके बाद हमारा आर क्यू कितना है, आर क्यू है थ्री पॉइंट फाइव, तो आप स्केल लेंगे और स्केल और कंपास लेंगे और यहाँ से आप थ्री पॉइंट फाइव यहाँ से नापेंगे, ठीक है। मैंने थ्री पॉइंट फाइव ऑलरेडी नाप रखा है, तो आप क्यू पे यहाँ पे पॉइंट रखेंगे और ये आर्क लगा देंगे, ठीक है। अब आपका ये ए पी क्यू पी आर कितना बेटा, फोर सेंटीमीटर, तो आप क्या करेंगे, यहाँ ये स्केल रखेंगे और आप यहाँ से फोर सेंटीमीटर इसको नापेंगे, ठीक है। तो ये आप ध्यान से कीजिएगा, थोड़ा फोर हो गया ये, तो यहाँ आपको रखना है पी पे और ये इसको कट लगाना है, लग गया। अब ये जो जहाँ कट लगा है ये आपका पॉइंट क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। इसको अब आप मिला दीजिएगा आपस में, तो ये देखिए ट्रायंगल बन गया ना, है ना। चलिए सेकंड क्वेश्चन है कि आपका एक परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना है, लेंथ दी है टेन पॉइंट टेन सेंटीमीटर। तो बेटा ये मैंने स्केल से नाप लिया है ten point ten three centimetre, यह तो आप कर ही सकते हो। इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है, इसमें आपको क्या करना है, जो आपका कंपास है ना, जो लाइन है बेटा, उसको half greater than half, half से ज़्यादा आपको इसको खोलना है, ठीक है। हाफ से ज़्यादा ये ये तो एक आर्क ऊपर लगेगा और एक लगेगा आपका नीचे, ठीक है। ये देखिए अब ऐसे ही इसको बिना हिलाए डुलाए कंपास को दूसरी साइड रखना है, दूसरे कोने पे रखना है। यहाँ पे देखिए मैंने ऐसे रखा हुआ है और इसको ऊपर लगाना है और नीचे, ये आपका हिलना नहीं चाहिए, ठीक है। ये हो गया, ऊपर नीचे दोनों जगह ये कट करेगा। अब यहाँ से आप स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ये देखिए मैंने लाइन ड्रॉ कर दिया है ना। तो ये आपका बेटा ये हाफ हाफ पॉइंट में डिवाइड हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। थर्ड में बोला है कि आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाना है जिसकी साइड्स कितनी है, फोर पॉइंट थ्री। इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, समबाहु त्रिभुज, यानी कि जिसकी तीनों भुजाएं क्या हों, एक जैसी हों, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं करना है, मैंने रफ स्केच बनाया ए बी सी। यहाँ देखिए ए बी मैंने लिया है फोर पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। आपको स्केल की हेल्प से फोर पॉइंट थ्री आपको ये नाप लेना है, ठीक है। ठीक है बेटा, तो देखो मैंने ये ना स्केल से आपका 4.3 यहाँ पे मैंने मेजर कर लिया, यहाँ आप 4.3 कर लीजिएगा। फिर कंपास से नाप के आप स्केल से 4.3 करेंगे और 4.3 बी पे रख के यहाँ पे आर्क लगाएंगे और ए पे रखेंगे और ए पे रख के यहाँ पे आर्क लगाएंगे। ये कहीं ना कहीं क्रॉस करेगा तो यहाँ से इसको आप मिला देंगे तो ये आपका सी पॉइंट हो जाएगा। इक्विलेटरल है तो तीनों साइड्स एक जैसी ही होनी चाहिए, इसलिए हमने ये किया है, ठीक है। ये देखिए ये आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गया। तो ये भी आपका कितना है 4.3 सेंटीमीटर और ये भी कितना है 4.3 सेंटीमीटर। तो यहाँ आपकी वर्कशीट खत्म होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank you.